हेलो बच्चों, कैसे आप सभी? रेडी हो जाइए अपनी क्लास के लिए। क्लास हमारी रेगुलर चल रही है। बच्चों, चैप्टर जो हमारा चल रहा था वो चल रहा था RATTRAP वाला चैप्टर। RATTRAP जिसमें हम लोग हमने देखा था कि चूहेदानी बेचने वाला एक व्यक्ति होता है जो चूहेदानियाँ बना कर के अपना जीवन यापन करता है और उसके अंदर वो कहता है कि मैं जो चूहेदानियाँ बनाता हूँ इससे मेरा गुजारा पूरी तरह से नहीं चल पाता। इस वजह से वो ये कहता है कि मैं छोटी मोटी चोरियाँ कर लेता हूँ या फिर तार जो होता है वो जो कारखानों से, कंपनियों से, दुकानदारों से मांग करके ला करके फिर मैं चूहेदानी बना के अपना पेट पालता हूँ। वो कहता है एक दिन बैठा बैठा कि ये संसार भी एक चूहेदानी के समान है। उस व्यक्ति ने कहा कि जिस तरह से चूहेदानी में हम लोग कोई चीज़ रख देते हैं, वैसे संसार भी क्या है, हमारे लिए बहुत सारी चीज़ें लालसा की चीज़ें हैं और इस लालच में फंस के ही हम क्या कर रहे हैं, हमारे अपने आप को इस चूहेदानी में फंसा रखा है अपन ने। तो बच्चों, एक बार क्या होता है कि वो अपने रास्ते पे जा रहा होता है तो रात हो जाती है, तो सड़क के किनारे पे एक घर दिख जाता है, उसमें जाके दरवाज़ा खटखटाता है और जाके वहाँ पे जब बोलता है तो एक आदमी मिल जाता है, उसको बूढ़ा सा आदमी होता है जो उसको देख करके बड़ा खुश होता है, क्योंकि उसके घर में कोई नहीं होता है, वो भी अकेला ही होता है। तो वो देखता है आज मेरे साथ कोई आदमी आके रह रहा है तो मेरे लिए तो बहुत बड़ी बात है। उसके लिए पता है बच्चों, उसके लिए दलिया बनाता है वो, ठीक है ना, तंबाकू तैयार करता है उसके लिए, दे रखा है ना पोरीज एंड टोबाको। और उसके लिए जो है उस व्यक्ति को ये भी कहता है कि वो ताश पत्ती खेलने के बाद कहता है कि मैं अपना गुजारा ऐसे चलाता हूँ, पहले रामसोम आयरन वर्क जो थी वहाँ की ज़मीन पे मैं खेती का काम किया करता था और अब जो है मैं वहाँ काम करता नहीं हूँ, मेरी एक गाय है जिसका दूध दुहाता हूँ और बेच करके उससे पैसे कमाता हूँ। ये हमने बच्चों पहले पढ़ा था। अब देखते हैं आगे क्या होता है। तो तैयार हो जाइए सारे बच्चे, आर यू रेडी? ओके, देखिए उन्होंने गेम खेला और थर्टी क्रोनर पेमेंट उसको तीस क्रोनर जो है उसको पेमेंट का मिला था। The stranger must have seemed incredulous. अब जो, जो व्यक्ति था, चूहेदानी बेचने वाला जो व्यक्ति था, वो व्यक्ति क्या था, incredulous for the old man, यानी कि उस एल्ड और बूढ़े आदमी के प्रति बड़ा ही उदार टाइप का व्यक्ति था, इंक्रेडुलस उदार। Man got up and went to the window, मतलब जो अजनबी व्यक्ति जो था, वो व्यक्ति जो था उसकी बात वो कर रहा है, तो वो व्यक्ति थोड़ा इंक्रेडुलस लगा, मतलब बोलते ना अविश्वसनीय।
इनक्रेडिबल का मतलब अविश्वसनीय सा प्रतीत हुआ। वह खड़ा हुआ और कहाँ गया? खिड़की के पास में गया। कौन गया? वो व्यक्ति, जो बूढ़ा आदमी था ना, वो व्यक्ति खिड़की के पास में गया। और क्या होता है वहाँ पर जाने के बाद में? Take down a leather pouch, एक चमड़े का थैला था, उसको उसने उठाया। Which hung on a nail, nail होती कील, जो एक कील के टंगा हुआ था। In the very window frame, वही खिड़की के बिल्कुल बगल में ही। And picked out three wrinkled three ten kroner bills, और जो तीन क्रोनर मतलब थर्टी क्रोनर जो था, तीन टुकड़ों में दस दस के थे, उसको अपनी जेब से निकाला। These had these he held before up before, मतलब उसके सामने लिया। और the eyes of the his guest nodding knowingly, अब उस व्यक्ति को जब उसने देखा कि उसकी नज़र पड़ी थी उसके सामने, तो नोडिंग नोविंगली मेहमान जो उसका व्यक्ति था वो ये देखने लग गया कि जैसे कि अपनी गर्दन से हिलाना या सामने उसके नोट पकड़े हुए था, उसको देख करके वो व्यक्ति उसको ललचा रहा है यहाँ पर, ठीक है ना। Nodding knowingly them stuffed them back into the pouch, और क्या कर लिया उसके सामने ही उस थैले के अंदर वो जो पैसे थे वो उसके सामने ही थैले में डाल दिया, ठीक है। उसके बाद क्या होता है देखते हैं, समझ में आ रहा है ना। मतलब वो व्यक्ति थोड़ा सा अपने आप में ये दिखा रहा था कि मेरे पास पैसा है, पैसा आ गया है, तो अब वो लालच ही दे रहा था, वो भी वो कह रहा था ना लालच कैसा होता है, वो लालच ही उसको वो दे रहा था। कौन दे रहा था? वही बूढ़ा किसान, क्योंकि ये व्यक्ति तो ऐसा था जो पैसों के लिए सोच रहा था कहीं से पैसा मिले तो उसका गुजारा चले। क्या होता है, द नेक्स्ट डे, अगले दिन, both man got up in a good season, दोनों ही व्यक्ति एक अच्छी सुबह के साथ उठे। The crofter was in a hurry, अब जो किसान था वो जल्दी उठ गया। क्या करना था? टू मिल्क हिज काउ, अपनी गाय का दूध उसको दुहाना था। And the other man probably thought, तो दूसरे व्यक्ति ने ये सोचा, he should not stay in a bed, कि उसको ज़्यादा नहीं सोना चाहिए। When the head of the house had gotten up, क्योंकि घर का जो बड़ा था मुखिया था वही उठ चुका था। They left the cottage at the same time, दोनों ने एक साथ ही घर छोड़ा, मतलब तैयार होकर ना करके निकले। The crofter locked the door and put the key in his, locked the door and took the Put the key in his pocket, दरवाज़ा लगा, ताला लगा दिया गेट पे और चाबी को अपनी पॉकेट में डाल लिया। The man with the rat trap, अब चूहेदानी वाला जो व्यक्ति था, सैड गुड बाय, उसने उसको अलविदा बोल दिया, एंड थैंक यू, धन्यवाद बोला। Thereupon Ketch went his own way, और फिर वो अपने रास्ते में वो निकल पड़ता है। बट हाफ एन आवर, किंतु आधे घंटे बाद, half an hour later the rat trap peddler stood again before the door. कुछ ही पल में आधे घंटे बाद जो है वो चूहेदानी वाला व्यक्ति उसके दरवाजे पर आ गया। He had not tried to get in however, यद्यपि उसने अंदर घुसने की कोशिश नहीं की। He only went up to the window, वह खिड़की के पास गया। स्मैश द पेन, जो शीशा था खिड़की का उसको तोड़ दिया उसने, जो पेन होता है ना शीशा, उसको तोड़ दिया। और क्या किया उसने, स्टक इन हिज हैंड, और अपने हाथ को अंदर किया, and got hold the pouch with the thirty kroner, वो तीस क्रोनर वाला थैला था उसने उसको निकाला। ही टुक द मनी, पैसा लिया, and trust thrust it into his own pocket, अपनी जेब में डाल लिया। Then he hung the leather pouch very carefully back in its place and went away. भाई वहाँ से उस लेदर पाउच जो था उसको उठा ले लिया, वापस टांग दिया वहाँ पर और रवाना हो गया। As he walked along with the money, अब देखिए जब वो पैसा लेके अकेला जा रहा था, इन हिज पॉकेट, अपनी जेब में, ही फेल्ट क्वाइट प्लीज्ड, वह थोड़ा सा खुश तो था, अपने आप में सोच रहा था क्या कि उसके पास पैसा आ गया है, और अब वो उस पैसों के बारे में खुश होकर के वो चलता गया, सोचता गया। क्या सोचता है देखो, मतलब पैसा जब उसके पास आ गया तो डरने की कोई बात ही नहीं थी, तो वो क्या सोचता है उस चीज़ के बारे में हम लोग देखते हैं। क्या प्लीज विद स्मार्टनेस, अपनी चतुराई पे बड़ा खुश हुआ। ही रियलाइज ने महसूस किया, of course that the first he dared not continue on the public highway, कि ऐसा सोचा कि उसकी हिम्मत नहीं हुई कि वो आम रास्ते से जो है वो चलता जाए, मतलब उसको अपने आप पे ही डर लगने लग गया। But must turn off the road, वह टर्न रास्ते से उतरा, इनटू द वुड, और जंगल की ओर चल दिया। वुड्स होते हैं बच्चों जंगल, वुड तो लकड़ी होती है, वुड्स होते हैं जंगल। During the first hour his this cause him no difficulty, पहले तो कुछ पल के लिए उसे कोई परेशानी नहीं हुई। Later in the day it became worse, उसके बाद उसके साथ बुरा होना शुरू हो गया। For it was a big and confusing forest, क्योंकि जंगल था ना वो बड़ा ही भ्रमित जंगल था, कंफ्यूज होने वाला था।
Which he had gotten into, जिसमें वो प्रवेश कर चुका था। भाई वहाँ से पैसा लिया तो आम रास्ते पे नहीं जा रहा था। क्यों? क्यों डर लग रहा था कि आ गया कोई पकड़ लिया तो वो क्या जाएगा आम रास्ते से, जंगल का रास्ता अपना लिया। पहली बार उसके साथ ऐसा हुआ। ही ट्राइड, उसने कोशिश की, टू बी श्योर, इस विश्वास के साथ, to walk in a definite direction, और निश्चित दिशा ये सोचते कि हाँ वो सही रास्ते में जा रहा है, रवाना हो लिया। But the path twisted back, किंतु रास्ते क्या थे, टेढ़े मेढ़े थे। बैक एंड फोर्थ सो स्ट्रेंजली, अजीब तरीके, कभी कहाँ रास्ता निकल रहा है, कभी कहाँ, ऐसा लग रहा है जैसे वो आसपास में वहीं घूम रहा था बार बार में। He walked and walked without coming to the end of the wood, वह चलता गया चलता गया, लेकिन जंगल का अंत ही नहीं आया। And finally he realize that, क्या कि he had only been walking around the same path, same part of the forest, की बार बार वो इस जंगल के एक ही रास्ते में घूमे जा रहा था। At once he recalled his thoughts, अब अचानक क्या होता है उसके दिमाग में उसके विचार चलते गए, सोचने लग गया विचारों के बारे में वो। About the world and the rat trap, चूहेदानी के बारे में। Now his own turn had come, कि अब उसी की बारी आ गई है उस चूहेदानी में फंसने की। The world and the rat trap, संसार और चूहेदानी। Now his own turn had come, क्योंकि अब उसी की बारी आ चुकी थी। He had let himself be fooled, कि उसने अपने आप को ही मूर्ख बना दिया था। बाय ये बाइट, बाइट होती लालच, मतलब उस लालच में आकर के। एंड हैड बीन कॉट, वही पकड़ा गया। The whole forest, पूरा का पूरा जंगल, विद इट्स ट्रंक, जिसकी शाखाएँ, ब्रांचेस, तने, टहनियाँ, its thickest and fallen log, मतलब गिरे हुए लट्ठे और घना जंगल। Closed in upon him like an impenetrable prison from which he could never escape, मतलब ऐसी जगह आकर के फंस गया था कि उसको एहसास ही नहीं होने लग गया कि वो कहाँ फंस रहा था, और कभी ना निकलने वाले जंगल में, मतलब इस तरह से फंस गया कि उसको एहसास नहीं हो पाया था। फिर क्या होता है देखिए। It was late in December, दिसंबर के महीने की बात थी, दिसंबर का ही हिस्सा था, भाग था। Darkness was already descending over the forest, जंगल में पहले ही अंधेरा छा चुका था, क्योंकि अंधेरा जल्दी होता, सर्दी का टाइम था।
This increase the danger had, अब इससे क्या हुआ, this increase the danger and increase also his gloom and despair. उसकी चिंता जो थी उस पर छा गई, सोचने लग गया ना वो तो, और खतरा उसको ऐसा लगा कि उदासी, चिंता और खतरा जो है बढ़ता ही चला गया। टायर्ड टू दैट डेथ, और बिल्कुल बहुत ही ज़्यादा तरीके थक गया वो। Thinking that his last moment had come, किया उसका अंतिम क्षण आ गया। क्या, but just as he laid his head on the ground, जैसे ही वो ज़मीन पर अपनी गर्दन रखा ना, ही हियर्ड ए साउंड, उसे एक आवाज़ सुनाई दी। बच्चों क्या होता है कि जंगल में चला गया वो और जा करके वहाँ पे फंस गया, तो वो सोच रहा रास्ता ही नहीं है, मैं अपने आप को ही चूहेदानी में फंसा लिया, लालच में आकर के तो मैंने अपने साथ ही बुरा कर लिया। लेकिन क्या हुआ, जब थक गया था तो ज़मीन पे जैसे वो लेटा तो उसको ज़मीन पर कुछ आवाज़ें सुनाई दी। तब क्या होता है, ए हार्ड रेगुलर थम्पिंग, वो भी बहुत ही ज़्यादा किसी लगातार किसी चीज़ के पीटने की आवाज़ थी। There was no doubt as to what that was, अब कोई शंका नहीं थी वहाँ पर कोई व्यक्ति था तो सही। He realise, he raised himself, वह उठा। Those are the hammer strokes, कि ये जो हथो ये आवाज़ आ रही थी ये हैमर की थी, हथौड़े के स्ट्रोक चोट मारने की। By sorry from an iron mill, जैसे कोई लोहे की कोई कारखाना है वहीं पे जो आवाज़ें आ रही थी। ही थॉट, वह सोचा, there must be people near by, अब शायद कोई लोग उसके आसपास होने ही चाहिए। ही समन्ड ऑल हिज स्ट्रेंथ, उसने अपनी पूरी ताकत इकट्ठी की, गोट अप उठा, and stretched in the direction of the sound, और जो आवाज़ आ रही थी उसकी तरफ क्या हुआ बच्चों, वो चलता गया, आवाज़ के साथ साथ वो रवाना हो लिया। अब आगे जाने के बाद वो जिस भी आयरन मिल में जाता है, आपको पता है वो रामजो आयरन वर्क ही था, आयरन मिल ही थी। तो बच्चों हमने जो पढ़ा है उसमें ये देखा है कि वह उसके घर पे जा कर के तीस करोड़ की चोरी कर लिया। चोरी करने के बाद वो सोच रहा था कि मुझे वे पकड़ लेगा, तो आम रास्ते में ना जाके जंगल में चला गया। वहाँ जाके सोचा कि मैंने तो फंसा लिया अपने आप को, जंगल से मैं निकल नहीं पाऊँगा। थक गया बेचारा, परेशान हो गया। जैसे ही ज़मीन पे गिरा तो कोई आवाज़ साउंड सुनाई दिया। साउंड भी ऐसा था कि जैसे कोई मील पे कोई लोहे का काम हो रहा था। तो वहाँ पर वो लड़का जो है वो RATTRAP वाला जाता है। उसके बाद क्या होगा उसको हम देखेंगे बच्चों नेक्स्ट क्लास में। तब तक आप पढ़ते रहिए कंटिन्यू। बहुत जल्दी मिलते हैं अगली क्लास में। तब तक गुड डे, गुड बाय।